प्रिये चात्रो, नमस्कार NCRT गड़ित कक्चा दसमी में आपका स्वागत है आज हम लोग प्रिष्णाबली 7.1 में ही प्रस्निक रमांग तीसरा हल करेंगे तो आईए सबसे पहले प्रस्न पढ़ देते हैं इसमें दिया गया है निरधारित कीजिए कि क्या बिंदू 1,5,2,3 और माइनस दो, माइनस ग्यारा सनरेखिये है तो सबसे पहले ये तीन बिंदू जो दिये गए हैं इन्हें A, B, C माल लेना है तो इन्हें हम A, B, C माल लेते हैं बिंदू A, एक पाँच को हमने A ले लिया दो, तीन को हमने B लिया है और C को हमने माइनस दो, माइनस ग्यारा ले लिया है अब हम समझ लेते हैं कि सनरेखिये का मतलब क्या होता है तो इसको रफ में हम समझ लेते हैं सनरेखिये का मतलब, सिंपल भासा में कहें तो एक ही लाइन में होना यदि तीनो बिंदू A की लाइन में हैं A, B और C यहां पर A लिख दिया यहां पर B, यहां पर C और अगर यह तीनों एक ही लाइन में है तो इसे हम कहेंगे सन रेखिये है सन रेखिये है और अगर यह इस तरीके से है तो यह तीनों एक ही लाइन में नहीं है क्योंकि एक लाइन या तो ऐसी खिचेगी या फिर ऐसी खिचेगी तो कम से कम दो बस आएंगे एक लाइन में तीसरा अलग होगा तो ये एक लाइन में नहीं होंगे तो इन्हें भूलते हैं आसन रेखिये तो सन रेखिये और आसन रेखिये में ये फर्क होता है तो कोई बिंदू संरे कि ये कब होते है उसके लिए एक यहाँ पे हम लोग सर्थ लगाएंगे कि अगर बात की जाए यहाँ पर यहाँ पे यदि A B निकाला जाए और B C निकाला जाए यहाँ पे मान के चलिए यह दिया गया है चार और यह दिया गया है एक और तीन तो A B और B C का योग अगर A C के बरावर है तो हम कहेंगे कि तीनों बिंदू सन रेखिये हैं यह सर्थ आपको ध्यान रखना है यदि A B और B C को जोड़ दें तो वो किस के बरावर होना चाहिए A C के बरावर होना चाहिए तो A B पलस B C अगर A C के बरावर है तो तीनों बिंदू कैसे हो जाएंगे सन रेखिये इसकी और भी कई करने के तरीके हैं लेकिन यह सिंपल तरीका है A B पलस B C क्या हो जाएगा A C तो चलिए सबसे पहले हम A B निकालेंगे उसके बाद B C निकालेंगे और फिर A C निकालेंगे और फिर कंपैरिजन करेंगे तो सबसे पहले हम A और B के बीच की दूरी निकालेंगे तो A B बरावर तो यहाँ पर देख लेते हैं यह बिंदू A के निरदे सांक है ये बिंदू B के है और ये बिंदू C के है तो जब A भी निकालना है तो फॉर्मूला तो होता है X2 माइनस X1 का बर्ग प्लस Y2 माइनस Y1 का बर्ग लेकिन ये जब हमें 2 से अधिक बिंदू दिये गए हो तो वो वाला फॉर्मूला नहीं लगाना है आपको डारेक्ट लिखना है और ये कब डारेक्ट लिखना है जब 2 से ज़्यादा यानि 2, 3, 4 बिंदू दिये गए हो तब की बात हो रही है तो आपको ये फॉर्मूला लगाना है देखते हैं कैसे लगाना है इसके लिए जैसे आपको A और B के बीच की दूरी गयाद करनी है तो आपको A B बरावर लिखना है इस मैंसे पहले नंबर मैंसे पहले नंबर का घटा देना है और दूसरे नंबर मैंसे दूसरी नंबर का घटाना है यानि X मैंसे X घटेगा B मैंसे Y घटेगा तो चलिए देखते हैं, तो अंडर रूट तो सबसे पहले लगेगा, तो ये अंडर रूट तो हमने सबसे पहले लगा लिया, अब यहाँ पर देखते हैं, हमें निकालना है A, B, तो दो मैंसे एक घटाना है, तो दो माइनस एक और बर्ग लगना है, यह फॉर्मूला मैं होता वर्ग प्लस तीन मैंसे आपको 5 घटाना है 3 माइनस 5 3 माइनस 5 और यहाँ पे वर्ग लगा देना है आगे बढ़ते हैं तो ये भी मिल जाएगा ये भी बराबर अंडर रूट दो मैंसे 1 जाएगा तो आपको मिलेगा 1 एक का बर्ग प्लस माइनस का 5 है और पिलस का 3 है माइनस का 2 जादा है तो यहाँ पे माइनस का 2 बच जाएगा और बर्ग लगा है तो बर्ग आ जाएगा आगे बढ़ते हैं और A B बरावर हम लिखेंगे A B बरावर अंडर रूट एक का बर्ग एक ही होता है और माइनस दो का बर्ग यदि हम इसे रफ में समझे तो इसका बर्ग का मतलब होता है इसे गुणा में दो बाल लिखना है माइनस दो गुणित माइनस दो अब माइनस माइनस का होता है समान चिन्नों का धन बन जाता है और दो दूनी चार तो ये मिलेगा प्लस 4 इसका अंसर तो यहां पे लिखेंगे प्लस 4 तो आपको जो A भी मिलेगा वो मिलेगा under root 4 और 1 5 ये आएगा तो यहां पे हम मात रख लिखेंगे कुछ भी आसकता है या एक काई भी आप लिख सकते हैं तो आपने A भी निकाल लिया है अब आपको निकालना है B, C A और B के बीच की दूरी है अंडर रूट 5 आप देख सकते हैं अब हमें B और C के बीच की दूरी निकाल लिया है तो आएए B और C के बीच की दूरी भी निकालते हैं तो यहाँ पर लिखना है इसी प्रकार BC बरावर अंडर रूट अब यहाँ पर देखते हैं यह BC तो फिर से वही चीज पहले नमबर में से पहले नमबर का घटाना है यानि कि यह X2 है और यह X1 है तो इसको ध्यान नहीं रखना है जब 2 से अधिक बिंदू दिये हूँ तो पहले नमबर में से पहले नमबर का घटाना है और दूसरे नमबर में से दूसरे नमबर का घटाना है तो माइनस 2 माइनस 2 सबसे पहले यह लिख लेते हैं माइनस 2 बीच में माइनस लगता ही है और यहाँ पे लिखा है 2 तो यह आजाएगा 2 और बर्ग लगा देना है प्लस अब यहाँ पे आपको देखना है दूसरे नमबर मैंसे दूसरे नमबर को घटाना यानि माइनस 11 मैंसे आपको घटाना है माइनस 3 तो यहाँ पर आपको लखना माइनस 11 है, माइनस 3 और बर्ग लगा देना है इस तरीके से इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो आएगा 20 बरावर अंडर रूट माइनस 2 और माइनस 2 माइनस का हो जाएगा 4 और बर्ग लगा है तो बर्ग प्लस माइनस 11 है और माइनस 3 तो 11 है और 3 जुड़ेंगे तो माइनस का हो जाएगा चवदह और बर्ग लगा है तो बर्ग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर हम लिखेंगे आगे BC वरावर अंडर रूट यहाँ पर दिया गया है माइनस 4 का बर्ग इसका मतलब यह होता है minus 4 गुड़त minus 4 तो minus minus क्या हो जाएगा plus और 4 जोके 16 तो यह आएगा 16 plus यहाँ पे minus 14 का बर्ग है तो इसको भी same to same solve करेंगे इसका मतलब minus 14 गुड़त minus 14 minus क्या हो जाएगा plus और 14 गुड़त 14 करेंगे तो याता है 196 196, 196 हम यहां जाके लिख देंगे, अब हम जोड़ेंगे तो BC बरावर आएगा, अंडर रूट, और 196 और 16 जोड़ देते हैं, तो 6 और 6 बारह, बारह की 2 हासल आ जाएगी एक, 9 और एक 10 और 11 की 1 हासल आ जाएगी एक, 1 और एक 2, तो BC आया है, अंडर रूट, 212, तो यहां पर AB, BC हम ने निकाल लिया है, अब हम निकालेंगे AC, तो AC के लिए, यहां पर हम हेडिंग डालेंगे, AC बरावर, तथा AC बरावर, तो AC का फॉर्मूला वही होगा, सबसे पहले अंडर रूट, और फिर इसके बात, यहां पर AC निकाल रहे हैं, इसलिए, दूसरे नमबर में से पहले नमबर को आपको घाटाना है, क्योंकि AC निकाल रहे हैं, इसलिए पहला नमबर यह होगा, तो माइनस दो मैंसे घटेगा एक, तो हम लिखेंगे, माइनस दो माइनस एक, और बर्ग लगा देना है, प्लस, इसी तरीके से, माइनस ग्यारा मैंसे घटाना है, माइनस पांच, स्वारी, पांच अकेला, तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, माइनस ग्यारा है, और माइनस यानि घटाना का चेन रहता है फॉर्मूले में और ये 5 और बर्ग लगा है तो बर्ग लगा देना है अब इसको solve कर लेते हैं तो आगे बढ़ते हैं AC बराबर under root minus 2 और minus 1 हो जाएगा minus 3 क्योंकि 2 और 1 जुड़कर minus 3 हो जाएगे और बर्ग लगा है तो बर्ग लगा देना है प्लस है तो प्लस minus 11 है और minus 5 तो इसको जब आप जोड़ोगे तो 11 है और 5 दोनों को जोड़ देना है तो यह हो जाएगा minus का 16 है और बर्ग लगा है तो बर्ग लगा देना है आगे बढ़ते हैं तो AC बरावर आपको मिलेगा अंडर रूट माइनस 3 का बर्ग है इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे माइनस 3, गुलित माइनस 3 माइनस माइनस का प्लस और 3 तरका 9 तो यहाँ पे आएगा 9 प्लस यहाँ पे माइनस 16 का बर्ग है अब हम 256 और 9 जोड लेते हैं तो AC बरावर आएगा अंडर रूट 256 और 9, 265 तो यह AC आ गया है अब यहां पर हमने AB, BC और AC या AC निकाल ली है अब हम देखते हैं कि यहां पर ABC यदि एक ही रेखा पर हो तो AB और BC यह दोनों का योग AC के बरावर होना चाहिए इसका मतलब यह है कि AB और BC को यदि जोड दिया जाए तो यह किस के बरावर होना चाहिए? AC के बरावर होना चाहिए टोटल तो यह सनरेखिये होने की सर्थ है तो आएए देख लेते हैं तो यहां पर हम लिखेंगे सनरेखिये होने के लिए सनरेखिये होने के लिए AB प्लस BC AC के बरावर होने चाहिए तो AB प्लस BC बरावर होने चाहिए AC तो AB देख लेते हैं कितना है तो इसके लिए हमें ऊपर जाना पड़ेगा और ये EB है अंडर रूट 5 यहाँ पर हम लिखेंगे AB तो है अंडर रूट 5 प्लस BC देख लेते हैं कितना है BC अभी निकाला है करणी 212 अंडर रूट 212 है यहाँ पर लिखेंगे अंडरasında PC list i also submit अंडरोट 65 तो यह देखिए ये डानों से बरावर नहीं हैं तो यहाँ पर लिखेंगे जो की सत नहीं नहीं जब य jetzt नहीं इंगे अताह्त 232 संद ही नहीं और इसके लिए मैं आपको स्क्रीन सॉर्ट यहां पर आप ले सकते हैं यह या वीडियो को पॉस्ट करके नोट कर सकते हैं अपनी कॉपी में तो इस तरीके से इसके बाद बीसी के बाद आप यहां से नोट कर लीजिए और इसके बाद आप इसको यहाँ पर नूट कर लिसकते हैं तो यह हो गया प्रस्निक रमांग तीसरा 7.1 का इसके बाद आगे बढ़ते हैं थैंक यू